हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम सेकेंड लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं from ancient history of India, जो कि Mesolithic पीरियड इस टॉपिक से होने वाला है और चैप्टर है स्टोन एज। जैसे कि हम ऑलरेडी जो फर्स्ट पीरियड था स्टोन एज का, जिसका नाम था पैलियोलिथिक पीरियड, वो हम फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हम तीन पैलियोलिथिक पीरियड्स भी हमने डिस्कस किए थे, जिसमें हमने लोअर, मिडल और अपर पैलियोलिथिक पीरियड को स्टडी किया था। तो अब हम Mesolithic पीरियड की तरफ बढ़ सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Today be the person of your dreams, see and act from their eyes. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. So, जैसे कि हमने फर्स्ट जो एज था जिसमें हमने देखा था कि मेसो, जैसा ये Mesolithic है वैसे वो पैलियोलिथिक था। पैलियोलिथिक एज में हमने देखा था जो इंसान हुआ करता था, पिछले लेक्चर में हमने देखा था, वो हंटर और फूड गैदरर हुआ करता था, जो कि हंटिंग करता था और जो अपना खाना है वो इकट्ठा करता था। तो यहाँ पे इंसान क्या करता है, सो ये एज में इंसान हंटर और हर्डर बन जाता है। यानी देखिए, हंटर यानी हंटिंग तो वो करेगा ही एनिमल्स के, उसके साथ साथ डोमेस्टिफिकेशन करेगा, यानी यहाँ पे पशुपालन करेगा, वो पशुओं को पालेगा भी, लाइव स्टॉक और ये सब चीज़ें भी करेगा। इसलिए Mesolithic Age को हंटर और हर्डर्स का एज कहा जाता है। सो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अब हम एंटर करते हैं Mesolithic Age में। Mesolithic Age में सबसे पहले आपको ये बता दूं, जो अपर पैलियोलिथिक एज था वो आइस एज के साथ खत्म हो गया। मैंने आपको कहा जो अर्थ थी वो आइस एज में एक तरह से जो बर्फ है उससे घिरी हुई थी और यहाँ पे वो टेम्परेचर जो क्लाइमेट होता है ये नॉर्मल हो जाती है क्लाइमेटिक कंडीशंस, और आइस एज खत्म हो जाता है और अपर पैलियोलिथिक एज भी खत्म हो जाता है। जो क्लाइमेट था वो अभी ज़्यादा वार्म और ड्राई होने लग गया। अब जैसे जैसे क्लाइमेट बदलेगा वैसे वैसे वेजिटेशन बदलेगा, वैसे वैसे जितनी भी लाइफ है इस अर्थ पे वो बदलेगी। तो यहाँ पे चेंज हो गया फ्लोरा और फौना, यानी फौना यानी आपको पता है एनिमल्स और फ्लोरा यानी आपको पता है जो वेजिटेशन होता है वो। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे बदलने लगी विथ चेंज इन क्लाइमेट। तो ये होने के बाद अब इंसान को ये पॉसिबल हो गया था कि वो नए एरियाज में मूव कर पाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे जगह पे फ्लोरा और फौना अभी दिखने लगा था। सो इंसान अलग अलग जगह पे रह सकता था, क्योंकि इंसान को क्या होना था, तो एनिमल्स होना था एक तरह से देखेंगे तो। तो ये सब अभी इंसान कर सकता था। अगर हम देखेंगे तो ये 9000 बीसी ऐसा कहा जाता है कि एक एज शुरू होता है, इंटरमीडिएट एज जिसको कहा जाता है, जिसको कहा जाता है Mesolithic Age. इंटरमीडिएट एज यानी ये इसीलिए कहा गया है क्योंकि ये पैलियोलिथिक और नियोलिथिक एज के बीच का एज है, इसीलिए इसको इंटरमीडिएट एज कहा गया है। इसको ट्रांजिशनल फेज भी कहा गया है। ट्रांजिशनल फेज इसीलिए क्योंकि अब यहाँ पे इंसान में कुछ बदलाव आते हुए दिख रहे थे और इंसान धीरे धीरे नियोलिथिक एज की तरफ भी बढ़ेगा, इसलिए एक ट्रांजिशनल फेज था। यानी नियोलिथिक होने के पहले, यानी न्यू स्टेज स्टोन एज में जाने के पहले ये Mesolithic पे था। अब Mesolithic जो है इसका भी हम मीनिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने आपको उसका बताया था, तो मीजो, मीजो यानी मिडल और लिथिक यानी stone age, so middle stone age ऐसा यहाँ पे मीनिंग हम देख सकते हैं इसका।
ओके, सो उसी तरह जैसे पैलियोलिथिक का था वैसे Mesolithic था, मिडिल स्टोन एज है एक तरह से, और वो ओल्ड स्टोन एज था। अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये इंटरमीडिएट स्टेज है, ये ट्रांजिशनल फेज है। यहाँ पे जो लोग थे, यहाँ पे मेनली जो इंसान हुआ करता था वो हंटिंग पे, ओके, सो याद रखिएगा हंटिंग पे, फिशिंग पे और फूड गैदरिंग करता था। यानी देखिए हंटिंग की जा रही है, फिशिंग की जा रही है और फूड गैदरिंग की जा रही है, ये सब चीज़ें वो पैलियोलिथिक एज में भी करता था। तो इस तरह से ये जो एज है Mesolithic Age, इसकी कुछ चीज़ें पैलियोलिथिक एज से मिलती है और कुछ चीज़ें नियोलिथिक एज से मिलती है। वो कौन सी? तो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स, यानी वहाँ पे यहाँ पे पशुपालन इंसान ने शुरू कर दिया था, जो जानवर थे उनको पालना एक तरह से इंसान ने शुरू कर दिया था। तो ये नियोलिथिक एज में एक चीज़ है जो यहाँ पे मिलती जुलती है। तो ये दोनों चीज़ से कहीं ना कहीं रिलेट कर जा रहा है जो हमारा Mesolithic Age है वो। तो यहाँ पे इंसान इसीलिए हंटर कहलाता है, यहाँ पे क्योंकि हंटिंग करता था, और हर्डर कहलाता है क्योंकि यहाँ पे डोमेस्टिकेशन करता था। सो ये चीज़ें आपको Mesolithic Age के बारे में एक नॉर्मल सी इंफॉर्मेशन, जनरल सी इंफॉर्मेशन मिल गई है। अब मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे जो स्टोन टूल्स थे वो माइक्रोलिथ्स कहलाते हैं। माइक्रोलिथ्स यानी छोटे हुआ करते थे, इतना आपको याद रखना है। तो जैसे कि छोटे छोटे यहाँ पे स्टोन टूल्स इंसान यूज़ करेंगे, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये छोटे छोटे चीज़ें, यहाँ छोटे छोटे स्टोन टूल्स यहाँ पे इंसान यूज़ करता था, बहुत शार्प और इफेक्टिव होते थे पर, है ना। तो किसी चीज़ में लकड़ी में ला, लगा के बांध दो और एक एनिमल को यहाँ से मार दो तो वो उसको बहुत ज़्यादा इंजरी होगी। इस तरह से ये टूल्स हुआ करते थे जो कि छोटे होते थे, इसलिए इसको माइक्रोलिथ्स कहा जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। जो टूल्स यहाँ यूज़ होते थे वो ब्लेड्स होते थे, क्रेसेंट्स होते थे, ट्रायंगल्स होते थे, ट्रैपेजेस होते थे, स्पीयर हेड्स होते थे, नाइव्स होते थे, एरोहेड्स होते थे, सीकल्स होते थे, हार्पून्स होते थे और डैगर्स होते थे। यहाँ पे ये सब चीज़ें आप देख पा रहे हैं, देखेंगे आप नाइफ की तरह भी यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा कुछ चीज़ों का, है ना। तो उस तरह से कुछ डैगर्स होंगे यहाँ पे, कुछ एरो पे लगाने के लिए हो रहेंगे, है ना। तो कुछ कुछ स्पीयर पे लगाने के लिए रहेंगे, जो भाला होता है उसके सामने लगाने के लिए रहेंगे। तो ये सब चीज़ें इंसान लगा के वहाँ से दूर से वो एक शिकार करता था जानवरों का। इस तरह का ये Mesolithic Age में इंसान में कुछ बदलाव आ गए थे। अगर हम देखेंगे तो आदमगढ़ जो है मध्य प्रदेश में और बागौर जो है जो राजस्थान में, यहाँ पे डोमेस्टिकेशन भी दिखा है एनिमल्स का, यानी यहाँ ये भी पता चलता है कि यहाँ पशुपालन भी होता था, यानी यहाँ इंसान सिर्फ शिकारी नहीं तो पशुओं को भी पालता था। ये भी एविडेंस यहाँ पे मिलते हैं, कहाँ पे? तो आदमगढ़ और बागौर जो है राजस्थान में वहाँ। उसके साथ साथ प्लांट का कल्टीवेशन भी मिलता है राजस्थान में। ये भी पता चलता है कि धीरे धीरे इंसान यहाँ पे कल्टीवेशन भी शुरू करता है, बट ये बहुत एंड के स्टेज में शुरू करता है। और राजस्थान में ये दिखता है कि यहाँ पे इंसान ना कि सिर्फ यहाँ पशुपालन करता था, डोमेस्टिकेशन करता था, तो यहाँ पे इंसान ने कल्टीवेशन करना भी शुरू कर दिया था, बट बहुत एंड के टाइम पे। तो इस तरह से ये काम चलते हैं। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि किस तरह से स्टोन टूल्स हुआ करते थे इस एज में, Mesolithic में। अब मैं आपको ये बता दूं कि कुछ साइट्स कौन-कौन सी है जो इंपॉर्टेंट साइट्स है Mesolithic पीरियड की। तो सबसे पहले ला, लांगनाथ जो है ये है गुजरात में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक साइट बनती है। बागौर जो है ये राजस्थान में, ये एक और सराई नहर राय है, उसके साथ साथ चोपानी मांडो है, महाडाहा है और दमदमा है, ये सब है यूपी में, उत्तर प्रदेश में। तो ये सब भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट्स है। भीमबेटका और आदमगढ़ जो है ये मध्य प्रदेश की साइट्स है जो कि आपको देखने मिलती है एक तरह से पैलियोलिथिक में भी और आप देखोगे तो mesolithic में भी। उड़ीसा में भी यहाँ को काफ़ी सारी साइट्स मिली है, केरला में मिली और आंध्र प्रदेश में मिली। तो ये सब अलग अलग साइट्स है जो कि mesolithic पीरियड में आपको देखने मिलती है, पाई गई हैं यहाँ पे कुछ एविडेंसेस। अब हम देखते हैं कि इंसान एक यहाँ पे नई चीज़ करना शुरू करता है। इंसान यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो रॉक शेल्टर्स में ही रहता था, गुफाओं में रहता था। उसके साथ साथ इंसान की रॉक शेल्टर्स में रहता था, तो जहाँ भी उसको गुफा दिखती है उसमें रहता था। जैसे कि मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ, ये इस तरह से इंसान यहाँ पे रहा करता था। बट यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो एक बदलाव ये आ चुका था इंसान के लाइफ कि इंसान ने इन गुफाओं में पेंटिंग्स करना शुरू कर दिया था। तो ये रॉक पेंटिंग्स है बहुत ज़्यादा फेमस है। तो ये एक आर्ट था, इंसान यहाँ पे एक आर्ट। देखिए ये जो जितने भी पीरियड है ना, यहाँ पे इंसान लिखना नहीं जानता था, यहाँ हमको कोई भी रिटर्न इसके एविडेंसेस नहीं मिले। जितनी भी चीज़ें आर्कियोलॉजी से हमको मिली है, जो भी एविडेंस, जो भी इंसान के बच्ची कुछ चीज़ें मिली है, उसी से हम पता लगा रहे कि किस तरह का इंसान रहा करता था। तो इंसान यहाँ पे ये आर्ट तो जान गया था कि ड्राइंग किस तरह से बनाए जाते थे, इस तरह से वो ड्राइंग बनाया करता था। एक तरह से आप देखोगे तो वो पेंटिंग्स किया करता था और उसके थ्रू बताया करता था कि किस तरह से हंटिंग हो सकती है, कौन-कौन से जानवर है, किस तरह से हम सेलिब्रेट करते हैं। तो ये चीज़ें एक मैसेज होगी आने वाले जनरेशन्स को भी इंसान बताना चाहेगा, या जो भी उनके लोग हैं उसको ये पिक्चर बना के वो दिखाता था। एक तरह से ट्रेनिंग आप बता सकते हैं कि किस तरह हंटिंग करते हैं, किस तरह सेलिब्रेशन करते हैं, बड़े जानवर को किस तरह से मारा जाता है। तो इन सबको कहा जाता है pre historic, pre rock art. So ये जो रॉक आर्ट है इसको तो हम वैसे डिटेल में स्टडी करने वाले हैं आर्ट एंड कल्चर में, बट यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि ये जो प्री हिस्टोरिक आर्ट जो है, रॉक आर्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एक एक mesolithic पीरियड का एक बहुत इंपॉर्टेंट एक इवेंट माना जाता है। सो इसमें मैं आपको बता दूं कि रॉक पेंटिंग्स जो है ये की जाती थी, अलग अलग सब्जेक्ट्स पे करता था इंसान। जैसे कि आप देखोगे तो एनिमल्स से लेके तो लोगों तक, है ना, बोथ एनिमल्स और पीपल्स दिखने वाले तक यहाँ तक पेंटिंग इंसान ने की है। तो एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, फिशेस हो गए, ये सब यहाँ रॉक पॉइंट पेंटिंग्स में पाए गए। ये तो इंसान किन किन चीज़ों की पेंटिंग करेगा, जो इंसान कहीं ना कहीं जिससे रिलेटेड है, जिसके ऊपर डिपेंडेंट है, जो इसके लिए इंपॉर्टेंस रखती है, ऐसी चीज़ों का यहाँ पे पेंटिंग किया जाएगा। तो एनिमल्स उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे, तो उसकी यहाँ पेंटिंग की जाती थी। रॉक पेंटिंग जो है वो ह्यूमन बींग्स भी दिखाते थे, अलग अलग एक्टिविटीज़ करते हुए, जैसे कि डांस की जा रहे हैं, भाग रहे हैं, हंटिंग कर रहे हैं, कुछ गेम्स खेले जा रहे हैं, बैटल्स लड़ रहे हैं। तो इस तरह के अलग अलग यहाँ पे अगर आप देखोगे सो अलग अलग यहाँ पेंटिंग्स में अलग अलग दिखाए जाते थे इवेंट्स, जिससे पता चलता था कि किस तरह से इवेंट सेलिब्रेट किए जाते हैं, या किस तरह से हंटिंग की जाती है, या किस तरह से खुद को बचाया जाता है, या फिर बैटल्स किस तरह से होते हैं। यहाँ पे टूल्स बना लिए थे इंसान ने, और कहीं कहीं पे ये भी पता चलता है कि इंसान शायद एक दूसरे पे अटैक भी करता होगा। सो जो कलर्स थे इस पेंटिंग्स में जो यूज़ होते हैं वो डीप रेड हुआ करते थे, ग्रीन हुआ करते थे, वाइट हो गए, येलो हो गए। तो नेचुरली सब कलर्स जो है जो इंसान को मिलते थे, जैसे लाइमस्टोन से वाइट ला लिया इंसान ने, या फिर आप देखोगे तो प्लांट से ग्रीन ला लिया, रेड ला लिया, या कहीं कहीं से जहाँ जहाँ से अलग अलग चीज़ें उसको फूलों से या जो भी हो गया एनिमल से, जहाँ जहाँ से उसको मिल जाएगा वो सब चीज़ें यहाँ पे इंसान पेंट बना के उसका इस्तेमाल करता था इन पेंटिंग्स में। अगर हम देखोगे तो एक बहुत ही आदमगढ़ की जो रॉक शेल्टर्स है, जो केव, जो यहाँ रॉक शेल्टर पाई गई है, जो एक तरह से गुफाएं पाई गई है, उसमें ये दिखता है कि एक बहुत फेमस एक पेंटिंग है जिसमें एक राइनोसोरस के हंटिंग होते हुए दिख रही है, वो सीन है जिसमें इंसान ये दिख रहा है कि वो राइनोसोरस जो है उसके आजू-बाजू काफ़ी अलग-अलग लोग जमे हुए हैं। ये इस चीज़ की तरफ इशारा करती है कि अगर बड़े इंसान, बड़े जानवर का अगर शिकार करना है, बड़े जानवर का अगर हंटिंग करना है तो बहुत सारे लोगों को एक साथ आना पड़ेगा। तो number of people joins together, ये एक मैसेज देता था कि बड़े जानवरों का शिकार अकेले में ना किया जाए, सब मिलके करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ, यहाँ पे बताई जाती थी इंसान के द्वारा। तो अच्छा होगा कि अगर आप ग्रुप में ही हंटिंग करें ताकि आपको खतरा कम होगा। तो इस तरह से प्री हिस्टोरिक रॉक आर्ट जो है ये भी बहुत मायने रखता था। ये चीज़ें तो हालांकि हम आर्ट एंड कल्चर के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। सो, अब मैं आपको ये बता दूं कि कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट रॉक पेंटिंग के साइट्स है Mesolithic टाइम पे वो कौन कौन से, तो मुरहाना पहाड़ करके है उत्तर प्रदेश में, वो भीमबेटका है, आदमगढ़ है, लाखा जौहर है, ये मध्य प्रदेश में है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रॉक पेंटिंग्स हैं। उसके साथ साथ कुपागल्लू करके है कर्नाटक में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब चीज़ें, ये सब एक तरह से रॉक शेल्टर्स है जिसमें रॉक्स होते हैं, ऐसे पत्थर जो है नेचुरली वहाँ उसके अंदर जाके इंसान रहता था ताकि खुद को बारिश से, धूप से या काफ़ी सारी चीज़ों से बचा सके। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये इंपॉर्टेंट, वहाँ जाके इन, अंदर इंसान पेंटिंग भी करता था। जैसे कि मैं आपको एक यहाँ पे एक सीन दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये होता होगा। सो, ये सब चीज़ें इस तरह से की जाती होगी। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि देखिए कोई इंसान है यहाँ पे पेंटिंग करते हुए दिख रहा है आपको। सो, कोई है यहाँ पे देखिए कुछ मांस काट रहे हैं, कुछ यहाँ पे स्किन निकाल रहे हैं, तो अलग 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 चीज़ें यहाँ पे की जा रही है, परफॉर्म की जा रही है। देखिए हंट करके लाया जा रहा है। सो, इस तरह से इंसान रहता होगा। और ये रॉक शेल्टर देखिए, रॉक के नीचे इंसान छुपा हुआ है, इस तरह से एक फेज में इंसान रहता था इस टाइम पे। सो, ये सब चीज़ें आपको अभी पता चल चुकी है। ये जो एज था ये कहलाता है Mesolithic Age. तो Mesolithic Age को मिडल स्टोन एज भी कहा जा सकता है आपके द्वारा। उसके साथ साथ यहाँ हंटिंग ऑन हर्डर हुआ करता था इंसान, ये कैसे आपको ये भी पता चल चुका है। सो, इसी तरह से हमारा जो सेकंड लेक्चर रहा वो रहा Mesolithic Age पे। I hope कि आपको ये समझ चुका है। और अगला जो लेक्चर है वो हम पढ़ेंगे जो कि होगा नियोलिथिक एज पे। सो, इसी तरह आप रेगुलरली पढ़ाई करते रहे। मैंने आपको एनसीईआरटी प्रोवाइड कर दिया है, पीडीएफ old ncert का, उसी में से पढ़ते रहे, उसी में से मैंने ये लेक्चर्स प्रिपेयर किए आपके। सो, उसी में आप पढ़ेंगे तो आपको ये पूरा हो जाएगा। और ये चीज़ें काफ़ी है एग्जाम्स के लिए, है ना, तो ये बहुत डिटेल में आ, ही है, ऐसा ही समझ लीजिए जो आप पढ़ रहे हैं। सो, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को।
फेसबुक पे मेरे पेजेस को फॉलो और लाइक करें, shreyas badiye और shreyas badiye इंटरप्रिटेशन, ताकि आपको और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और अपडेट्स आपको मिलते रहे। इंस्टाग्राम पे मेरे बारे में और जानना चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Shreyas Badiye the peace lover ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह से आप अपना ख्याल रखते रहे, अच्छे से रेगुलरली पढ़ाई करते रहे। इसी उम्मीद के साथ मैं shreyas badiye आपसे अगले लेक्चर में मिलूंगा। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।